तो लापडाउन में क्या असर पड़ा है आटो इंडरिश्टी पर इस बारे में जानने के लिए हम काणडे मोटर्स में आए हैं आप देखिए यह कीया का सोरूम है आप देख सकते हैं किया की जो सबसे होटक केक है ये किया सेल टॉस वो है यहां पर यहां पर दिखिए ये किया कार्निभल है सबसे ज़्यादा मांग इसकी है और ये बहुत ही बड़ी गाड़ी है और बड़ी ही खुबसूरत है और 40 लाख रूपे में 40 लाख रूपे में इसका टॉप मोडल आता है और इसमें जो कि ये लाख डाउन के दोरान भी इस सो रूप में कितना चाहल पहल है खरिदार भी नजर आ रहा है है कि अब बताइए अभी लाख डाउन में भी बहुत भीन दिख रही है किया का जो गाड़ी है कार्निवाल और आपका सेल टॉस उसको बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ा है लोगडाउन में गाड़ी के सेलिंग अच्छी होड़ी है ज्यादा कौन गाड़ी भीक रहे हैं और सोनेट भी लॉंच होने वाली है उसके भी काफी बुकिंग आ गई है कब तक आए गया यहां पर सेप्टेंबर में आएगा सवरूम में लागडाउन का कोई असर किया क कार्णीभाल पर सेल्टास पर कोई असर नहीं दिख राए और यहां पर जो ग्रहक आय हुए है और ट्रायल भी लेंगे गाड़ीयों को समझने कोशिस कर रहे हैं तो सेल्टास का यूथ में ज्यादा क्रेज है जो यूथ हैं सेल्टास को ज्यादा पसंद कर रहे हैं आई य ठीक है और अभी दिवाली के लिए आये हैं दिवाली में इनको गाड़ी मिल जाए दिवाली के पहले इसलिए अभी बुकिंग करा रहे हैं तो लाकडाउन का सेल्टास और कार्णीबल के सेल पर कोई खास असर नहीं पड़ा है आप देखिए सुरूम में चारों तरफ ग्र लहां को आना जाना जारी है तो दिवाली के लिए अभी सेलो गारियां बूक करा रहे हैं क्या आपको लगता है कि दिवाली के लिए अभी सेगार इंपर पार कर या हैं और सोनेट जो लॉंच होने वाली है उसकी भी बुकिंग 200 से उपर पार कर गई है तो आपसे अंदजा लगा सकते हैं लाकडाउन है लोग घरों में कैद हैं फिर भी गाडियों की विक्री पर कोई खास असर पड़ा नहीं है वैसे कई ऐसे आटो कंपनियां है जिन्होंने ला कर दो दो